तो ये हमारी कच्छ वेबसाइट का इंफॉर्मेशन आर्किटेक्चर है। हमें चार मेन पेजेस चाहिए, things to see, about Kutch, about T W S और कॉन्टैक्ट। तो अगर हम बैकएंड में जाके देखते हैं तो हमारे पास ऑलरेडी कुछ पेजेस बने हुए हैं और कॉन्टैक्ट और अबाउट ये दो पेजेस एग्जिस्ट करते हैं, तो हम इन्हीं पेजेस को एडिट कर सकते हैं। तो अगर हम अबाउट पेज को एडिट करते हैं तो इसका हम टाइटल चेंज करके अबाउट टी डब्ल्यू एस कह सकते हैं और टेक्स्ट चेंज कर कर हम कुछ नया टेक्स्ट ऐड कर सकते हैं। हम यहाँ पे images भी ऐड कर सकते हैं। जैसा हमने कहा था कि हम बहुत एक विजुअली रिच वेबसाइट बनाना चाहते हैं, सो images को अलग-अलग तरीके से ट्रीट करने के हम तरीके देखते हैं। तो यहाँ पर अभी हम एक सिंगल इमेज ऐड कर रहे हैं। तो ये हमारे about T W S page में एक टेक्स्ट डिस्क्रिप्शन और सिंगल इमेज है। अगर हम पेज अपडेट करके इसको व्यू करते हैं तो ये पेज हमारी वेबसाइट में अब कुछ ऐसा दिखता है। डिस्क्रिप्शन जो लंबा भी हो सकता है और ये एक सिंगल इमेज। तो हम अब और तरीके देखते हैं कि हम पेजेस में किस किस्म से विजुअल कंटेंट ऐड कर सकते हैं। तो इसको इमेज को डिलीट कर देते हैं और कुछ नई images ऐड करते हैं। तो लेट्स से हमने ये छः images ऐड करी टी डब्ल्यू एस स्कूल की। तो अब हमारे पास वर्डप्रेस बहुत ऑप्शंस देता है, जैसे हम इसको थंबनेल की तरह एम्बेड कर सकते हैं पेज में, या फिर हम एक टाइल्ड मोज़ेक लेआउट में दे सकते हैं, या स्क्वायर टाइल्स में दे सकते हैं, या images सर्कल्स में दे सकते हैं, या टाइल्ड कॉलम्स में, या लाइक अ स्लाइड शो। तो स्लाइड शो में ये नेविगेशन अपने आप आ जाती है। पर लेट्स अज्यूम इस वक्त हम ये जो images हैं इनको हम as a tiled mosaic page में एम्बेड करते हैं। तो हम इन images को पेज में इंसर्ट करते हैं। तो अब हमारा पेज जो है वो ऐसा नज़र आ रहा है, टेक्स्ट डिस्क्रिप्शन और इस किस्म से images मोज़ेक की तरह, कोलाज की तरह डिस्प्ले हो रही हैं। अब अगर हम एक नया पेज ऐड करना चाहें जो कि इंफॉर्मेशन आर्किटेक्चर में हमारे पास है थिंग्स टू सी, तो इस पेज का हम एक नया पेज खोल के उसका टाइटल दे देते हैं थिंग्स टू सी। इस पेज को पब्लिश कर देते हैं और हमारे को एक और पेज अपने इंफॉर्मेशन आर्किटेक्चर के हिसाब से ऐड करना है अबाउट कच्छ। तो हम अबाउट कच्छ एक और पेज ऐड कर रहे हैं।
अबाउट टी डब्ल्यू एस और कॉन्टैक्ट, ये जो दो और हमारे पेजेस थे ये ऑलरेडी हमारे मेन्यू में हैं। तो अगर हम वेबसाइट देखते हैं तो अभी नेविगेशन बार में होम और जो पहले अबाउट था वो अबाउट टी डब्ल्यू एस हो गया है, और कॉन्टैक्ट और ब्लॉग और अबाउट टी डब्ल्यू एस का पेज इस किस्म का नज़र आ रहा है। पर अब हम, हम जो हमने नए पेजेस बनाए हैं उनको मेन्यू में हम ऐड कर, टॉप नेविगेशन जो है उसमें हम ऐड कर रहे हैं। तो हम बैकएंड में जाके मेन्यू को जाके उसमें ये जो पेजेस हैं इनको ऐड कर सकते हैं। तो हम थिंग्स टू सी एक हमने नया पेज बनाया था, और अगर हम इसको अब सेव करके अब देखें दोबारा वेबसाइट, तो ऊपर अब नेविगेशन, टॉप नेविगेशन में होम के बाद हमें थिंग्स टू सी अपने आप ऐड हो गया है। थिंग्स टू सी में नेचर सब कैटेगरी है, तो हम मेन्यू में चाहेंगे कि थिंग्स टू सी के अंदर एक ड्रॉप डाउन मेन्यू बने। तो वो कैसे बनेगा कि हम पहले जाके एक पेज नया क्रिएट करते हैं नेचर, उस पेज को पब्लिश कर देते हैं और हम इसको मेन्यू में as add menu as a child item, तो जो एग्जिस्टिंग आइटम था उसके अंडर इंडेंटेड ये नया आइटम ऐड हुआ है थिंग्स टू सी में नेचर। तो अगर हम इसको सेव करके पीछे अपडेटेड अपनी वेबसाइट देखें तो थिंग्स टू सी अब ड्रॉप डाउन मेन्यू बन गया है और इसमें नेचर एक और सब आइटम ऐड हो गया है। वैसे ही हमें हिस्टोरिकल थिंग्स टू सी में एक और सब आइटम चाहिए हिस्टोरिकल, तो हम फिर एक नया पेज ऐड करते हैं और हम इसका टाइटल दे देते हैं हिस्टोरिकल कच्छ और इसको भी हम पब्लिश कर देते हैं। और मेन्यू में जाके थिंग्स टू सी में हम एक और चाइल्ड आइटम इसमें ऐड कर देते हैं हिस्टोरिकल कच्छ, और इसको सेव करके अगर हम वापस अपनी वेबसाइट को रिफ़्रेश करें तो अब थिंग्स टू सी के ड्रॉप डाउन में हमारे पास दो सब आइटम आ गए हैं। तो ये वर्डप्रेस ऑटोमेटिकली ये नेविगेशन स्ट्रक्चर इस तरीके का बना के देता है। अब अगर हम जो नए पेजेस हैं इनमें कंटेंट ऐड करें ताकि हमें एक सेंस मिले कि हम विजुअल कंटेंट ऐड करने के हमारे पास कितने तरीके हैं, तो हम नेचर के पेज में नई फ़ोटोग्राफ्स कुछ ऐड करते हैं। लेट्स से मेरे पास ये रण की छः images हैं अपनी तो मैं इनको ऐड कर रहा हूँ। तो इनको ऐड करने के लिए अगेन जब इन मेरे लेआउट के लिए एज अ स्लाइड शो मैं इसमें ऐड कर रहा हूँ। और भी ऑप्शंस हैं but let's try slide show. So nature के पेज में रण की अब हमारे पास ये स्लाइड शो है और अगर हम इसको अपडेट करके इस नए पेज को व्यू करते हैं तो ये स्लाइड शो ऐसे चल रहा है। इसमें नेविगेशन भी है और ऑटो स्क्रॉल भी है। तो मैं या तो ऑन स्क्रीन नेविगेशन से फ़ोटोग्राफ्स को मनूवर कर सकता हूँ या अगर मैं नहीं भी कुछ करूँगा तो वो ऑटो स्क्रॉल में अपने आप फ़ोटोग्राफ्स जो हैं वो चेंज होती रहेंगी। एक और तरीका देखते हैं, थिंग्स टू सी में पेज में हम एक नए तरीके से विजुअल कंटेंट ऐड करते हैं। तो सबसे पहले हम फिर कुछ नई नई images ऐड कर देते हैं और लेआउट के सेक्शन में इस बार हम इंडिविजुअल images ट्राई करते हैं। तो इंडिविजुअल images हमारे को अलाउ करेगा, जो हम फ़ोटो एसेज की बात कर रहे थे, फ़ोटो एसेज बनाना। तो यहाँ पर हम डिस्क्रिप्टिव टेक्स्ट ऐड कर सकते हैं, टाइप कर सकते हैं या कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। और अगर हम इसके बाद अपडेट करके पेज देखें तो एज अ फ़ोटो एसे ये जो थिंग्स टू सी पेज है, इसमें हम डिस्क्रिप्टिव टेक्स्ट और वो एक लाइन से ज़्यादा भी हो सकता है, पाँच दस लाइनें, एक दो पैराग्राफ, जितना भी हम टेक्स्ट डालना चाहें उतना हो सकता है। इस तरीके से हमारा एक फ़ोटो एसे बन सकता है। और हमारे पास एक और ऑप्शन है कि हम डिस्क्रिप्टिव टेक्स्ट के बदले फ़ोटोग्राफ्स में केवल कैप्शंस दें। तो अगर हम थर्ड फोटोग्राफ में ये एक कैप्शन है तो हम instead of descriptive text image में ही कोई कैप्शन ऐड कर सकते हैं, पर वो कैप्शन बहुत लंबा नहीं होगा क्योंकि वो डिस्प्ले नहीं करेगा वरना। तो हम third and fourth image images जो इस पेज पर हैं उन पे आ, उन पर हम कैप्शन ऐड कर रहे हैं और हम पेज अपडेट करके फिर अगर उस पेज को रिफ़्रेश करके देखते हैं तो हमारे पास अब ये जो पेज है ये इस किस्म से नज़र आ रहा है, डिस्क्रिप्टिव टेक्स्ट, इमेज या कैप्शन एंड इमेज। और इस पेज में नीचे हमारे पास ये जो शेयर दिस करके आ रहा है, इसको भी हम बैकएंड से कंट्रोल कर सकते हैं। तो अगर हम शेयरिंग और लाइक बटन्स नहीं दिखाना चाहते तो हम ये ऑप्शंस अनचेक करके पेज अपडेट कर देते हैं। तो ये जो अब हमारी वेबसाइट है उसमें इस पेज पर ये शेयरिंग ऑप्शंस अब नहीं दिखेंगी। बैकएंड पे हमारे पास एक और ऑप्शन है हर पेज के लिए। हम हर पेज पर अगर चाहें या जिस भी पेज पर चाहें उसमें हम कमेंट्स, यूज़र कमेंट्स जो हैं वो अलाउ कर सकते हैं। तो अगर हम इसको, इस बॉक्स को चेक करके पेज अपडेट करके इसको फिर से व्यू करते हैं तो अब इस पेज में जो है नीचे कमेंट्स की भी फैसिलिटी आ गई है। हमारे व्यूअर्स चाहें तो हमें कमेंट भेज सकते हैं। एक और कंटेंट एलिमेंट जो हम पेज में ऐड कर सकते हैं वो है वीडियोस। और अगर हम वीडियोस बनाएंगे तो हम वो वीडियोस यूट्यूब में चढ़ाएंगे और यहाँ पर पेज में एम्बेड करेंगे। So let's say about T W S page में हम एक वीडियो एम्बेड करना चाहते हैं, तो यूट्यूब में मुझे ये वाइट ईगल स्कूल का एक यूट्यूब वीडियो मिला। तो हम यूट्यूब में किसी भी वीडियो में जाएंगे, शेयर वाले बटन को क्लिक करके एम्बेड करेंगे, क्लिक करेंगे तो हमें ये कोड मिलेगा। और इस कोड को अगर हम यहाँ पर एच टी एम एल फॉर्मेट में कट पेस्ट कर देते हैं, जो वहाँ पे हमें हर यूट्यूब वीडियो में जो एम्बेड कोड होता है, तो ऑटोमेटिकली वो हमारे वेब पेज पर उस वीडियो को एम्बेड कर देता है। तो ये हमारे पेज पर वीडियो एम्बेड हो गया है। एम्बेड मीन्स कि ये हमने लोड अपनी वेबसाइट पे नहीं किया है, दैट मीन्स हमारा डेटा नहीं यूज़ हो रहा है, हम केवल यूट्यूब का डेटा यूज़ कर रहे हैं। और इसकी हम जो डायमेंशंस हैं वो भी चेंज कर सकते हैं इन द राइट प्रोपोर्शन, यानी डबल या ट्रिपल या हाफ। और अगर हम अब फिर से इसको देखें तो ये वीडियो बड़ा हमारे टी डब्ल्यू एस पेज में आ गया है और ये ठीक प्ले भी करता है।
हम रहे या ना रहे कल।